Hello everyone, welcome back to Negi's cooking connection. आज मैं आपके साथ कोई रेसिपी शेयर नहीं कर रही हूँ, बल्कि बहुत ही आसानी से momos को डिफरेंट शेप्स में कैसे बनाया जाता है छोटे छोटे टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, इसलिए इसका पूरा वीडियो देखें। momos बनाने के लिए यहाँ पर मैंने momos का डो तैयार कर लिया है। momos का डो कैसे बनाया जाता है इसकी रेसिपी मैं आपके साथ पहले भी शेयर कर चुकी हूँ। इसका डो बना के पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख दिया था ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। अब सरफेस पे थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे और इस डो को एक मिनट के लिए फिर से गूँथ लेंगे। अब इसे चाकू या छुरी की हेल्प से चार हिस्से में डिवाइड करेंगे और चार हिस्से में डिवाइड करने के बाद बाकी के तीन हिस्से को साइड में रख लेंगे। अब थोड़ा सा मैदा फिर से डस्ट करने के बाद इस बचे हुए डो का एक लंबा आकार बनाना है। इस तरह से इसे शेप देने के बाद अब छोटे-छोटे इसकी लोई निकाल लेंगे। लोई बिल्कुल पूरी से छोटी होनी चाहिए। इस तरह से इसकी छोटी-छोटी लोई निकाल लेनी है। अब इनके ऊपर से थोड़ा सा मैदा स्प्रिंकल करेंगे और इनके ऊपर सूखे मैदे की कोटिंग कर लेंगे ताकि ये आपस में चिपके नहीं। अब एक लोई को लेके दोनों हाथों से अच्छे से गोल करेंगे। इन्हें थोड़ा प्रेस करके गोल करना है ताकि बेलते समय ये फटे नहीं। इस तरह से सारे लोइयों की गोली बना लेनी है। अब इन लोइयों को पतला पतला बेलन से पूरी की साइज़ का बेल लेंगे। मैं इसे फंडेंट रोलर से बेल रही हूँ। इससे ये चारों तरफ से एक जैसा बेलता है, ना कहीं से मोटा होता है ना कहीं से पतला। इसी तरह से इसे बेलन से भी बेल सकते हैं। ये देखिए, इस तरह इसे पतला बेल लेना है। इसी तरह एक गोले की बनाई हुई सारी लोइयों को एक बार बेल लेंगे और इसके बाद ही इसमें स्टफिंग भरने के बाद अच्छा सा momos का आकार देंगे। इस तरह से एक बार के गोले के सारी लोइयों को मैंने यहाँ पर बेल लिया है। अब इसमें स्टफिंग भरेंगे और momos बनाएंगे। अब इसके बीच में एक छोटा चम्मच वेज या नॉन वेज स्टफिंग भरेंगे। मैं वेज momos बना रही हूँ। स्टफिंग को ज़्यादा भरना नहीं है। स्टफिंग भरने के बाद हल्के हाथों से स्टफिंग को अंदर की तरफ प्रेस करें और momos को बाहर से इस तरह से पकड़ना है। अब एक हाथ की उंगलियों और अंगूठे की हेल्प से छोटे-छोटे एक साइड के प्लेट्स बनाते जाएं और दूसरे साइड पे प्रेस करते हुए चिपकाते जाएं। इसी तरह प्लेट्स बनाते हुए आगे बढ़ते जाना है और दूसरे साइड पे स्टिक करते जाना है। अगर स्टफिंग बाहर निकल रही है तो फिर से उंगलियों से उसे अंदर की तरफ प्रेस करें। इस तरह प्लेट बनाते हुए एक साइड से दूसरे साइड तक आना है। याद रखिए, प्लेट्स को सिर्फ एक साइड बनाना है और दूसरी साइड में स्टिक करना है। अब दूसरी साइड में आने के बाद इसे उंगलियों और अंगूठों की हेल्प से ऊपर से अच्छे से लॉक कर लें। ये देखिए, इस तरह से। अब momos का दूसरा शेप बनाएंगे। फिर से इसमें स्टफिंग भर के एक हाथ में उसी तरह पकड़ना है और फिर से दूसरी उंगलियों और अंगूठे की हेल्प से एक साइड से प्लेट बांधते हुए दूसरे साइड पे स्टिक करते जाना है और इसी तरह आगे बढ़ते जाना है। अब इसके ऊपर का स्टिक किया हुआ हिस्सा हल्के हाथों से प्रेस करेंगे। अब एक साइड से उंगली और अंगूठे की हेल्प से इस तरह पकड़ के गोल घुमाना है। ये देखिए, इस तरह से।
तीसरा शेप बनाने के लिए आप उंगलियों और अंगूठे की हेल्प से इस तरह से एक साइड के दोनों हिस्सों को पिंच करना है ताकि ये आपस में चिपक जाए और फिर इसे अंदर की तरफ़ फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद इसके ऊपर के हिस्से को दबा देना है। फिर से दूसरे हिस्से को प्रेस करने के बाद फिर से इसे प्रेस करना है अंदर की तरफ़ और इसी तरह अंदर की तरफ़ प्रेस करते हुए आगे बढ़ते जाना है और फिर इसके आगे के हिस्से को इस तरह उंगलियों और अंगूठे से गोल घुमाना है। ये देखिए, इस तरह से इसे बना लेना है। इस momos के शेप को मैं फिर से एक बार बना के दिखाती हूँ। सबसे पहले एक साइड से इसके दोनों हिस्से को प्रेस करना है, फिर अंदर के साइड थोड़ा थोड़ा ढकेलते हुए फिर से प्रेस करें और आगे बढ़ते जाएँ। ये देखिए, इस तरह से। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करें और ऑल प्रेस करना ना भूलें, ताकि मेरी बनाई हुई नई नई रेसिपी की अपडेट्स आपको मिलती रहे। अब इसके आगे के हिस्से को इस तरह उंगली और अंगूठों से गोल करके लॉक कर देंगे। अब डम्पलिंग या momos का पांचवा शेप बनाएँगे। इस तरह से उंगली और अंगूठों से एक साइड से पकड़ना है और इसके छोटे छोटे प्लेट्स देते जाएँगे और इन सारे प्लेट्स को एक के ऊपर एक स्टिक करते जाएँगे। इस तरह से पूरा प्लेट्स देने के बाद इसे इस तरह गोल घुमा लेना है, जिससे चारों तरफ़ से एक सुंदर सा आकार आ जाए। ये देखिए इस तरह से। अब momos का पांचवा शेप बनाएँगे। इसके लिए इसमें चार कट इस तरह से लगाएँ। कट थोड़ा बाहर से लगाना है ताकि बीच में स्टफिंग भरी जा सके और बाहर ना निकले। कट लगाने के बाद अब दो हिस्से को उठाना है और बीच से आपस में स्टिक करना है। इसे सिर्फ़ बीच से ही चिपकाना है। इसके दोनों चिपकाए हुए भाग को अच्छे से स्टिक नहीं करना है। ये दोनों साइड से खुले हुए होने चाहिए इस तरह से। अब दूसरे हिस्से को भी इसी तरह स्टिक करेंगे। इसे भी सिर्फ़ बीच से स्टिक करना है और फिर से एक पार्ट को दूसरे पार्ट में स्टिक कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से ये एक अच्छा सा फ्लावर बन के तैयार हो जाता है। ये देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। अब momos का छठवां शेप बनाएँगे। इसके लिए इसके बीच में स्टफिंग भरेंगे और गुजिया करंजी की तरह इसे फोल्ड करना है। इसके किनारों को अच्छे से चिपका लें। अब इसे उल्टा करेंगे और अंदर की तरफ़ हल्का फोल्ड करेंगे और इसके दोनों साइड को अपोजिट डायरेक्शन में आपस में अच्छे से चिपका देना है ताकि स्टीम करने के बाद ये खुले नहीं। ये देखिए इस तरह से। अब सातवां शेप बनाने के लिए इसी तरह करंजी की तरह इसे स्टफिंग करके फोल्ड कर लेना है और लॉक कर देना है और उंगली और अंगूठे की हेल्प से इस तरह किनारे से इसे प्रेस करना है और अंदर की तरफ़ फोल्ड करना है, जिससे इसके साइड पे अच्छी सी डिज़ाइन आ जाती है। ये देखिए इस तरह से। अब momos का आठवां शेप बनाने के लिए इसे दोनों साइड से इस तरह से स्टिक करेंगे। इसे बिल्कुल बीचों बीच से आपस में स्टिक करना है और फिर दोनों साइड से भी इस तरह से स्टिक कर लेंगे और इसकी जो चार पंखुड़ियाँ बन गई हैं उसे लॉक कर देंगे और फिर इन चारों पंखुड़ियों को एक एक करके पकड़ के अंदर की तरफ़ गोल घुमाना है और अंदर की तरफ़ लॉक कर देना है।
ये देखिए, इस तरह से। अब नवा सेब बनाएँगे। नवा सेब बनाने के लिए इसी तरह इसकी तीन पंखुड़ियाँ बनाएँगे और इसे भी आपस में अच्छे से स्टिक कर लेना है और इन्हें भी अंगुली और अंगूठे से अंदर की तरफ़ फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से छोटे छोटे ट्रिक के साथ अपने पसंद से किसी भी शेप्स में momos तैयार कर सकते हैं। मेरा आज का पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा बनाया हुआ आज का वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें ताकि आगे भी मैं आपके साथ नई नई रेसिपी शेयर करती रहूँ।